नमस्कार दोस्तों, जैसा कि मैंने वादा किया था कि आर्थिक समीक्षा का मतलब हम एक एक अध्यायवार इसका विश्लेषण करेंगे, है ना? अध्याय वार इसका विश्लेषण करेंगे, एक एक चैप्टर का डिस्कशन करेंगे ताकि आपको आर्थिक समीक्षा में कोई भी परेशानी नहीं हो। हम सिखाएँगे कि आर्थिक समीक्षा कैसे पढ़ी जाती है, कैसे इसको समझा जाता है और इसका उपयोग क्या है। साथ ही साथ हम यह समझेंगे कि आर्थिक समीक्षा से हम अपने देश के बारे में या अपने देश के आर्थिक स्थिति के बारे में किस प्रकार समझ सकते हैं। जैसा कि मैंने पहले ही कहा था कि समीक्षा का मतलब उस विषय की समी, उस विषय का विश्लेषण जो कि हो चुका है। मैंने ये भी कहा था कि आर्थिक समीक्षा पिछले वर्ष की होती है, जैसे आपको दिख रहा होगा वित्त वर्ष 22-23 के लिए है, बजट 23-24 के लिए बनता है, है ना। बजट जो बनता है एक साल बाद का बनता है और आर्थिक समीक्षा एक साल पीछे की होती है। तो <clears throat> इसकी जो मतलब इसका जो विश्लेषण होता है वो पिछले वर्षों में क्या हुआ हमारे देश में, किस प्रकार की आर्थिक प्रगति हुई, क्या दिक्कतें आई, इसके बारे में इसमें एक तरीके से सर्वे किया जाता है और उसी को एक बुक का फॉर्म दे दिया जाता है। और इसे कौन जारी करता है? तो वित्त मंत्रालय। वित्त मंत्रालय भारत सरकार का आर्थिक मामलों का सर्वोच्च मंत्रालय है। इसके आंकड़े ऑथेंटिक होते हैं या इसके आंकड़ों का प्रयोग हम कर सकते हैं जिसमें कोई शंका या आ, कोई भी डाउट न रहे, है ना। तो हम चलते हैं पहले अध्याय की ओर और, आज पहले अध्याय का विश्लेषण करते हैं, फर्स्ट चैप्टर का विश्लेषण करते हैं। <clears throat> जो पहली बात लिखी गई है वो है पूर्ण सुधार, है ना। पूर्ण सुधार, पूरी तरीके से सुधार की बात, है ना। तो कब हम पूर्ण सुधार कहते हैं? जब कोई बहुत बिगड़ी हुई बात हो। तो हमें पता है कि अभी किस किस चीज से उभरे हैं, तो कोविड नाइन्टीन से। और दूसरा क्या चल रहा है? तो यूक्रेन में युद्ध चल रहा है, रूस यूक्रेन युद्ध चल रहा है। और तीसरी भी एक स्थिति है, फेड रिजर्व, आपको मैं इसमें बताऊंगा, ठीक है। देखिए, अब हम, मैंने कल ही कहा था कि हम आपके साथ पढ़ेंगे, ऐसा नहीं कि मैं पढ़ते चला जाऊं और आपको कुछ समझ में ना आए। हम आपके साथ पढ़ेंगे सामान्य तौर पर, है ना। सामान्य तौर पर सामान्य अवस्था में पूर्व के वैश्विक आर्थिक झटके वैश्विक आर्थिक झटके काफ़ी गंभीर थे, लेकिन समय के साथ इन पर काबू पा लिया गया। कौन से आर्थिक झटके थे, इसी के बारे में बात करेंगे। इस सहस्त्राब्दी के तीसरे दशक में, सहस्त्राब्दी मतलब ये समझिए, सहस्त्राब्दी सहस्त्र का मतलब हजार होता है। तो हमने देखा कि हम दो सहस्त्राब्दी खत्म कर चुके हैं। 2000 जब आया तो तीसरी सहस्त्राब्दी शुरू हो गई थी, और तीसरी सहस्त्राब्दी के तीसरे दशक में, तीसरा दशक मतलब 2020 से लेके 30 का दशक है ना, ये तीसरा दशक है। स्थिति में परिवर्तन आया। <clears throat> वर्ष 2020 के बाद कम से कम तीन झटकों, तीन झटके लगे। कौन कौन से झटके? तो सबसे पहला महामारी कारित कोविड के लिए, है ना। इसके बाद रूस यूक्रेन संघर्ष, है ना, संकुचन से शुरू हुआ, और मुद्रास्फीति मतलब महँगाई में वृद्धि की ओर अग्रसर किया। फिर फेडरल रिजर्व, अमेरिका का फेडरल रिजर्व। अब एक बात समझो कि मान लो कि चार बैंक हैं आपके पास, चार बैंक हैं, और इस बैंक ने कहा कि हम आठ परसेंट इंटरेस्ट रेट देंगे और ये छः छः परसेंट दे रहे हैं, है ना, कोई छः दे रहा है, कोई पाँच दे रहा है, कोई चार दे रहा है, तो कहाँ जाओगे आप? ज़ाहिर सी बात है इस बैंक में जाओगे। फेडरल रिजर्व ने यही करा, क्या करा कि अपनी बैंक दर जो है बढ़ा दी। अब क्या हुआ, अर्थव्यवस्थाओं के केंद्रीय बैंकों ने मुद्रास्फीति पर अंकुश लगाने हेतु समकालिक नीतिगत दरों में वृद्धि की। यूएस फेड द्वारा दरों में की गई वृद्धि ने अमेरिकी बाजारों में पूंजी आकर्षित किया। अब सभी लोग जो कि <clears throat> कहीं कहीं पे निवेश कर रखे थे, उन्होंने अपनी, अपने पैसे निकालना शुरू कर दिया। जैसे यह समझो कि लोग अमेरिका के बैंक में, अमेरिकी बैंक माना जाता है कि वो सबसे विश्वसनीय बैंक है, केंद्रीय बैंक, तो अब क्या करें, डॉलर पे निवेश कर रहे हैं। क्यों? डॉलर का मूल्य बढ़ रहा है क्योंकि अमेरिका के फेड रिजर्व ने बैंक दरों में बढ़ोतरी कर दी। इससे किसी भी केंद्रीय बैंक द्वारा बाजार से पैसा चूसना कहते हैं। पैसा क्यों चूसा जाता है इसके बारे में बताते हैं। जब बाजार में पैसा ज्यादा आ जाए तो वस्तुओं की कीमतें बढ़ने लगती है और इसको कंट्रोल करने के लिए पैसे कम किए जाते हैं, और जब कम किया जाता है तो मुद्रास्फीति दर में काबू आते हैं। मतलब बाजार से पैसा गायब होगा तो सीधी सी बात है कि लोग कम खरीदारी करेंगे, और ऐसा किया जाता है जब मुद्रास्फीति को काबू में करना होता है। लेकिन इसका एक और असर हो सकता है, वो मंदी, कई देशों में मंदी ला सकती है, है ना। इसी के कारण से चालू खाता घाटा, करंट अकाउंट डेफिसिट बढ़ गया कई लोगों का। और निवल आयातक, जो आयात पर निर्भर अर्थव्यवस्था है, मुद्रास्फीति के दबाव में वृद्धि हुई, है ना। दर में वृद्धि सतत मुद्रास्फीति ने आईएमएफ द्वारा विश्व आर्थिक आउटलुक अक्टूबर 2022 के अपडेट में 2022 और 23 के लिए वैश्विक विकास पूर्वानुमान को कम कर दिया। पूर्वानुमान कम हो गए, है ना, कि बढ़ेगा ही नहीं, है ना, वो उस लेवल पे रहेगा ही नहीं। इन्फ्लेशन मतलब जो सही विकास दर होनी चाहिए वो रहेगा ही नहीं, तो विकास दर पूर्वानुमान कर कर दिया। जैसे भारत के भी पूर्वानुमान धीरे धीरे कम कर दिए गए हैं, है ना, क्योंकि गति नहीं है, बाजार में मांग नहीं है उस लेवल की। इसमें तीन कारण हैं। कौन कौन से कारण? एक तो कोविड नाइन्टीन, दूसरा रूस यूक्रेन युद्ध। रूस यूक्रेन युद्ध इस तरीके से कि रूस और यूक्रेन बहुत बड़े उत्पादक हैं गेहूँ के, गेहूँ नष्ट हो गया, उससे अनाज की कमी हो गई, बहुत सारी चीजें हुई। फिर ओपेक प्लस देश का सदस्य है रूस, वहाँ पे जो उत्पादन है उस लेवल पे बाजार में आ नहीं पाया। तो इस तरीके से कई वित्तीय संकट जन्म लिए, है ना। धीमी वैश्विक वृद्धि भी उन्नत अर्थव्यवस्थाओं से उत्पन्न वित्तीय संक्रमण का कारण बन सकती है, जहाँ गैर वित्तीय क्षेत्र ऋण वैश्विक वित्तीय संकट के बाद सबसे अधिक बढ़ गया है। खैर, यहाँ से हम लोग बात करेंगे। तथापि भारतीय अर्थव्यवस्था महामारी से सामना करने के बाद आगे बढ़ी हुई प्रतीत होती है। मतलब अब जो है महामारी को हम लोग पीछे छोड़ चुके हैं, अब उसका प्रभाव धीरे-धीरे खत्म हो गया है, हम आगे निकल चुके हैं, है ना। वित्तीय वर्ष 22 में कई देशों से आगे पूर्ण पुनर्प्राप्ति कर ली है और जो है भारत ने पुनर्प्राप्ति जो वित्तीय वर्ष 2022 में कई देशों से आगे बढ़ चुका है और वर्ष 23 में महामारी पूर्व विकास पथ पर खुद को चढ़ाने की स्थिति में आ गई है कि वर्ष 2023 में हम महामारी से पूर्व की जो स्थिति थी उसमें हो सकता है हम पहुँच जाएँ। फिर भी चालू वर्ष में भारत को मुद्रास्फीति पर लगाम लगाने की चुनौती का सामना भी करना पड़ा है। आपने देखा है कि मुद्रास्फीति बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, महँगाई दर बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, है ना। महँगाई दर बढ़ने के दो कारण होते हैं, या मुद्रास्फीति बढ़ने के दो कारण होते हैं। या तो सप्लाई बढ़ जाए, है ना, सॉरी डिमांड बढ़ जाए, सॉरी डिमांड बढ़ जाए, ठीक है, डिमांड बढ़ गई तो सप्लाई मान लो 100 है, डिमांड भी 100 था, तब तक तो ठीक है, लेकिन डिमांड जब 110 हो जाए तो क्या होगा? सप्लाई ये है और डिमांड ये है, यदि 110 हो जाए तो ज़ाहिर सी बात है कि 10 अतिरिक्त यहाँ पे मांग है, तो अतिरिक्त मांग जैसे ही होगा महँगाई बढ़ेगी। अब डिमांड 100 ही है, सप्लाई 90 हो गई, ठीक है, तब भी मुद्रास्फीति होगी, है ना। तो यहाँ पे सप्लाई कम है तो इसलिए मुद्रास्फीति बढ़ रही थी, है ना। सप्लाई कम किस प्रकार से? जैसे मान लीजिए तेल की कीमतें बढ़ी, अब तेल की कीमतें बढ़ी तो ट्रांसपोर्टेशन बढ़ा, मशीनों के चलाने का लागत बढ़ा, ऊर्जा का मूल्य बढ़ा, तो क्या हुआ? कीमतों में वृद्धि हो गई, महँगाई दर बढ़ गया, है ना। तो इस प्रकार से हम ये चीजें देखते हैं, ठीक है। <clears throat> यहाँ पे आपको देखना है मुद्रास्फीति को लगाम लगाने की चुनौती का भी सामना करना पड़ा है, जिसे यूरोपीय संघर्ष ने बढ़ा दिया है। यूरोपीय संघर्ष रूस यूक्रेन युद्ध ने। वैश्विक जिन्स कीमतों में कमी के साथ साथ सरकार और आरबीआई द्वारा किए गए उपायों ने अंततः 2000 नवंबर 2022 में खुदरा मुद्रास्फीति आरबीआई के जो मौद्रिक नीति उपाय हैं, मौद्रिक नीति के लिए जो उपाय अपनाते हैं, आप इकोनॉमी पढ़ें, वहाँ पे मौद्रिक नीति जो है, मौद्रिक नीति में क्या होता है, मुद्रास्फीति कम करने के जो कुछ उपाय हैं, रेपो रेट बढ़ाना, C I, C R R, S L R, इस तरीके से जो बढ़ा के जो महँगाई दर कम करने का प्रयास करता है, और साथ-साथ सरकार के द्वारा भी कुछ कल्याणकारी योजनाएँ चला के उस पर कम किया जाता है। वैश्विक स्तर पे भी जिनसों जैसे तेल के दाम में स्थिरता थोड़ी आई, वो चीज़ें हुई। इससे क्या हुआ कि मुद्रास्फीति नवंबर 2022 में खुदरा मुद्रास्फीति को आरबीआई के ऊपरी स्वीकार्य सीमा, ऊपरी स्वीकार्य सीमा, हम मुद्रास्फीति में जो ऊपरी और निचली स्वीकार्य सीमा है इसके बारे में बताते हैं, फोर प्लस माइनस टू, इसका मतलब है दो से लेके छह तक की मुद्रास्फीति मान्य है। इससे ऊपरी सीमा ये हो गई और ये निचली सीमा हो गई। इससे कम हो गया तो भी खतरनाक है और इससे ज़्यादा हुआ तो भी खतरनाक है, है ना। तो ऊपरी स्वीकार्य सीमा छह परसेंट से नीचे लाने में कामयाबी हासिल की है, ठीक है। तथापि रुपये में मूल्य ह्रास की चुनौती, मूल्य ह्रास क्या हुआ कि डॉलर की कीमत बढ़ गई तो रुपये का मूल्य कम हुआ, है ना। मूल्य ह्रास की चुनौती, हालाँकि अधिकांश अन्य मुद्राओं की तुलना में हमारी मुद्रा बेहतर निष्पादन कर रही है। यूएस में जब निवेश बढ़ गया तो डॉलर का मूल्य बढ़ गया, डॉलर का मूल्य बढ़ गया तो कई देशों की मुद्राएँ, इवन जापान की मुद्रा भी 20 परसेंट से ऊपर तक गिरी थी, है ना। लेकिन फिर भी हमारी मुद्रा मतलब रुपया उतना तक नहीं गिरा, फिर भी बेहतर निष्पादन कर रही है। यूएस फेड द्वारा नीतिगत दरों में और वृद्धि किए जाने की संभावना के कारण बने हुए हैं, है ना। करंट अकाउंट डेफिसिट का बढ़ना भी जारी रह सकता है, क्योंकि वैश्विक जिन्स कीमतें उच्चतर बनी हुई हैं और भारतीय अर्थव्यवस्था की विकास गति मजबूत बनी हुई है। ध्यान रखिएगा, जो अर्थव्यवस्था की विकास गति भी मजबूत रहे तो यह भी एक तरीके से मुद्रास्फीति का कारक कहलाता है। ध्यान रखिएगा इस बात का। निर्यात प्रोत्साहन का नुकसान आगे भी संभव है, क्योंकि धीमी पड़ती वैश्विक समृद्धि और व्यापार चालू वर्ष की दूसरी छमाही वैश्विक बाजार को हम <clears throat> आकार को कम करती है। निर्यात को प्रोत्साहन दे रहे हैं, पर निर्यात प्रोत्साहन से कोई फायदा हो नहीं रहा है, क्योंकि अभी जो आयात करने की दूसरे देशों की क्षमता वो बहुत कम हो चुकी है। वैश्विक मंदी के आसार हैं तो निर्यात प्रोत्साहन बहुत अच्छा नहीं रहेगा, इसके बारे में बात की गई है। <clears throat> ठीक है, इसके बावजूद दुनिया भर की एजेंसियां वित्त वर्ष 2023 में भारत को सबसे तेजी से बढ़ती प्रमुख अर्थव्यवस्था के रूप में 6.5 से 7.0 प्रतिशत की समृद्धि का अनुमान लगाना जारी रखा है। अभी भी अधिकांश एजेंसियां जो है वो कहती हैं कि साढ़े छः से साढ़े सात परसेंट तक भारत की वृद्धि दर रहेंगी। ये आशावादी विकास पूर्वानुमान आंशिक रूप से भारतीय अर्थव्यवस्था के लचीलेपन से जनित होते हैं। लचीलेपन से मतलब क्या होता है? <clears throat> भारत का जो व्यापार है, है ना, भारत का व्यापार एकदम से कठोर नहीं है, है ना। हम आयात तो करते हैं, लेकिन बहुत सारी ऐसी चीजें हैं कि जब चीजें मिल रही हैं तो ठीक है, नहीं मिल रही हैं तो हम लोग निजी खपत में वृद्धि भी कम कर देते हैं, है ना, मतलब निजी खपत को भी कम कर देते हैं। और सबसे बड़ी बात कि अर्थव्यवस्था में लचीलापन, कठोरता और लचीलापन, लचीलापन एक तरीके से यह सोचिए कि जैसे आप ये समझिए कि मान लीजिए हमारे पास दस वस्तुएं हैं, है ना, तो हम इन सभी वस्तुओं का निर्यात करते हैं। ऐसा तो नहीं है ना कि हम किसी एक वस्तु के निर्यात पर निर्भर हैं, नहीं है ना। तो इस प्रकार से यदि कोई चीज है कि आ, किसी एक वस्तु के निर्यात पर या एक वस्तु के आयात पर हम बहुत ज़्यादा निर्भर नहीं हैं, तो इस प्रकार की अर्थव्यवस्था को लचीली अर्थव्यवस्था मान के मान के चलिए, ठीक है। क्योंकि <clears throat> कठोर अर्थव्यवस्था में एक तरीके से बैरियर होता है है ना, कि हम इस खास के अलावा हम कुछ नहीं कर सकते। जैसे आप ये समझिए अभी बांग्लादेश की अर्थव्यवस्था, बांग्लादेश की अर्थव्यवस्था निर्यात पर पूरी तरीके से टिकी हुई थी और अभी एक समय था कि बांग्लादेश ने रेडीमेड कपड़ों के निर्यात में भारत को बहुत पीछे छोड़ दिया था, है ना, और अब उसकी रीढ़ की हड्डी बहुत हद तक टूट चुकी है, निर्यात बहुत मतलब बेकार हो चुका है और उसे बहुत ही आर्थिक संकटों का सामना करना पड़ रहा है, है ना। तो इस तरीके की चीजें विकास के प्रमुख चालक के रूप में निर्यात प्रोत्साहनों की जगह निजी खपत में उछाल देखा जा सकता है। निर्यात प्रोत्साहन की जगह निजी खपत, निजी खपत मतलब भारत में ही खपत बढ़ गई है, तो ये देखा जाता है। निजी खपत में वृद्धि ने भी उत्पादन गतिविधि को बढ़ावा दिया है। अब मान लो घरेलू स्तर पे भी बहुत ज़्यादा खपत होने लगे तो हमें निर्यात नहीं भी कर पाए हम तो बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। क्या होगा? बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, जिसके परिणाम स्वरूप सभी क्षेत्रों में क्षमता उपयोग में वृद्धि हुई है, है ना। खपत का फिर से बढ़ना सरकार के पर्यवेक्षण के लगभग सर्व, सार्वजनिक टीकाकरण कवरेज द्वारा प्रबंधित रहा, जो लोगों को रेस्तरां, होटल, शॉपिंग मॉल और सिनेमाघरों जैसे संपर्क आधारित सेवाओं पर खर्च करने के लिए सड़कों पर वापस लाया। यहाँ पे एक चीज और भी आपने यदि मुझे नियमित रूप से सुना है तो आपने यह भी सुना होगा कि भारत में जो पर्यटन था, जो कुल पर्यटन था, उसके 80% से अधिक जो घरेलू पर्यटन है उससे हासिल हो गया था, है ना। तो आप समझिए कि पर्यटन उद्योग मान लीजिए वैश्विक रूप से निर्भर था, अब भारत में घरेलू पर्यटन इतना बढ़ गया कि 80 या 90 परसेंट या 100 से प्लस प्रतिशत यह हुआ कि हम अपने घरेलू पर्यटन उद्योग को संभाल लिए। तो ये क्या हुआ कि हम दो तरीके से संभाल सकते हैं, एक तो निर्यात पर भी है, दूसरा हम घरेलू खपत की वृद्धि भी करके जो हमारे मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर हैं या जो उत्पादक क्षेत्र हैं उनको हम सुचारू रूप से चलाने के लिए संभाल सकते हैं, या उत, उतने उपभोग करने लगे कि वो आसानी से अपना जो मैन्युफैक्चरिंग है या यूनिट है वो निर्यात ना भी करें तो उनको उतना असर ना पड़े जितना दूसरे की अर्थ, दूसरे अर्थव्यवस्थाओं को पड़ता है। इसका एक खास कारण है दोस्तों कि भारतीय अर्थव्यवस्था में, जैसे अभी आपने बजट में सुना होगा कि 1.97 लाख रुपीज हो गया है पर कैपिटा इनकम, तो ये एक जो इनकम जनरेट होता है यह निवेश कहाँ होता है? फिर भारत में ही।
बाहर में जाके तो हम कुछ करते नहीं है, तो भारत में जो निवेश होता है वो क्या करता है, इस तरीके के चीज़ों को बचा के रखता है, रेस्तरां, होटल, शॉपिंग मॉल, सिनेमाघर, इस तरीके की चीज़ों को बचा के रखता है, जिससे भारतीय अर्थव्यवस्था पे बहुत नकारात्मक असर नहीं पड़ता है। ठीक है, अब यहाँ पे यह भी कहा गया कि दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा टीकाकरण अभियान, जिसमें दो बिलियन से अधिक खुराक शामिल है, ने भी उपभोक्ता मनोभावों को ऊपर उठाया, जो खपत में फिर से वृद्धि को आगे भी जारी रख सकता है। इसका एक खास कारण क्या रहा कि टीकाकरण रहा, तो हम अपने बाजार को जल्दी खोल पाए। जैसे जीरो कोविड पॉलिसी के तहत चीन ने पूरी तरीके से प्रतिबंधित कर रखा था और उसमें टीकाकरण बहुत ज़्यादा नहीं कराया गया था, तो वह बाजार खोलने में काफ़ी लेट या देर कर रहा है, पर भारत बहुत आसानी से बहुत पहले ही खोल चुका था, जिसके कारण से हमारी जो अर्थव्यवस्था है वो ठीक-ठाक प्रगति करती रही। इसके बाद जो है <clears throat> टीकाकरण से शहरों में निर्माण स्थलों पर काम करने वाले प्रवासी श्रमिकों की वापसी हुई, क्योंकि खपत में फिर से वृद्धि, आवासीय बाजार में भी खपत वृद्धि की है। आवासीय बाजार आप जानते हो कि होम, जो बने बनाए घर की बात है, उसके बारे में बात की गई है। यह आवासीय बाजार में इन्वेंट्री ओवरहैंग में गिरावट से परिलक्षित होता है, जो पिछले बयालीस माह की तुलना में वित्तीय वर्ष तेईस की तीसरी तिमाही में घटकर तैंतीस माह रह गई। ये इन्वेंट्री ओवरहैंग यह होता है, क्या होता है कि कितने दिनों में कुछ बिक जाता है, तो बयालीस माह था उसे वह घट के कितना हो गया, तैंतीस माह रह गया, है ना। केंद्र सरकार का पूंजीगत व्यय, कैपिटल, कैपिटल एक्सपेंडिचर, है ना, कैपिटल एक्सपेंडिचर जो है वित्त वर्ष तेईस के पहले आठ महीनों में तिरसठ दशमलव चार प्रतिशत बढ़ा है। अब कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या होता है इसके बारे में आप क्या करेंगे, इकोनॉमी में जाके पढ़ेंगे। इकोनॉमी की जो बुक होगी उसमें आप कैपिटल एक्सपेंडिचर पढ़ेंगे, यहाँ पे सब बताना संभव नहीं हो पाता है। चालू वित्त वर्ष में, है ना, चालू वर्ष में भारतीय अर्थव्यवस्था का एक और विकास चालक था, जिससे वर्ष 2022 की जनवरी मार्च तिमाही के निजी पूंजीगत व्यय में वृद्धि हुई, है ना। यही जो है, जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है, जो कि एक विकास का चालक रहा, जिससे वर्ष 2000 जनवरी मार्च में पूंजीगत व्यय में वृद्धि हुई। वर्तमान प्रवृत्ति को देखते हुए प्रतीत होता है कि पूरे वर्ष के पूंजीगत व्यय की पूर्ति हो जाएगी। कॉरपोरेटों के तुलन पत्र बैलेंस शीट के सुदृढ़ीकरण से और परिणामी ऋण वित्त पोषण वृद्धि जो ये जनित करने में सक्षम रहा है कि निजी पूंजी व्यय भी में भी सतत वृद्धि भी अपेक्षित है, है ना। आप यह देखो कि सिर्फ केंद्र सरकार या सरकार द्वारा पूंजीगत व्यय नहीं किया जाएगा, साथ ही साथ यदि निजी पूंजी व्यय भी उसमें भी वृद्धि हुई तो हम ठीक ठाक से विकास कर सकेंगे या जो हमारा ग्रोथ रेट है वो चल सकेगा। अच्छी तरह से पूंजीकृत सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों की, है ना, पूंजीकृत, ये ध्यान रखना कि बैंकों की बेहतर वित्तीय स्थिति ने उन्हें ऋण आपूर्ति बढ़ाने के लिए बेहतर स्थिति में ला खड़ा कर दिया है। अच्छी तरह से पूंजीकृत, यदि बैंकों के पास पूंजी नहीं होगी तो वो लोन नहीं दे पाएँगे, है ना। तो और जितना एनपीए ज़्यादा होगा, एनपीए का मतलब नॉन फॉर्मल परफॉर्मिंग असेट ज़्यादा होगा, उतना कम वो पूंजीकृत कहलाएँगे, है ना। तो यदि वो एनपीए कम होगा तो सीधी सी बात है क्या करेंगे कि वो ज़्यादा पूंजी दे पाएँगे या ज़्यादा ऋण दे पाएँगे। परिणाम स्वरूप केंद्र सरकार की विस्तारित आपातकालीन क्रेडिट लिंक, लिंक्ड गारंटी योजना द्वारा समर्थित जनवरी नवंबर 2022 के दौरान एमएसएमई, है ना, middle small and micro small और मिडिल इंफ्रास्ट्रक्चर एंटरप्राइजेज सॉरी क्षेत्र में ऋण वृद्धि औसतन तीस दशमलव छः प्रतिशत से अधिक रही है। मतलब ये काफ़ी बढ़ गया है, ऋण अभी बहुत ज़्यादा दिया जा रहा है। कारण यह है कि कोविड महामारी के बाद इसमें बढ़ोतरी तो देखी ही जाएगी, क्योंकि लोग, कई लोग हैं ऐसे जो धीरे-धीरे इन क्षेत्रों में आगे बढ़ रहे हैं। समग्र बैंक ऋण में वृद्धि उधारकर्ताओं के निधियन विकल्पों में परिवर्तन से भी प्रभावित हुई है, जिन्हें अस्थिर बांड बाजारों जहां प्रतिफल में वृद्धि हुई है और बाह्य वाणिज्यिक उधारों जहां ब्याज और प्रतिरक्षण लागत में वृद्धि हुई की तुलना में बैंक की ओर रुख किया। अब यहाँ पे देखो कि जो लोग हैं उधारकर्ता वो बैंक की ओर रुख कर रहे हैं, बजाय इसके कि वो अलग-अलग दूसरे जगहों से लोन लें या उनमें ज़्यादा ब्याज चुकाएं, है ना। वाणिज्यिक उधारों, बाह्य वाणिज्यिक उधारों जहां ब्याज और प्रतिरक्षण लागत में वृद्धि हुई है, बाह्य वाणिज्यिक एक्सटर्नल, है ना, एक्सटर्नल उधार से उससे अच्छा है कि कहाँ जाके लेंगे, बैंक में, है ना, बैंक में लेंगे, जिससे उसमें एक भरोसा भी है और एक तरीके से ब्याज दर भी कम होता है, क्योंकि वो यहाँ पे देखिए बाह्य वाणिज्यिक उधार में ब्याज जो है और प्रतिरक्षण लागत में वृद्धि हो गई है। यदि वित्त वर्ष 24 में मुद्रास्फीति कम होती है और यदि ऋण की वास्तविक लागत नहीं बढ़ती है तो वित्त वर्ष 24 में ऋण समृद्धि में तेजी आने की संभावना है, है ना। 24 की बात कर रहे हैं हम कि मुद्रास्फीति कम होती है तो और ऋण बढ़ेगा। वित्त वर्ष 23 में भारत की आर्थिक समृद्धि मुख्यतः निजी खपत और पूंजी संरचना के कारण हुई है। क्या हुई है? अभी हमने बताया था कि आर्थिक समृद्धि मुख्यतः किसके लिए? निजी खपत और पूंजी संरचना के कारण हुई है। इसने रोजगार के सृजन में मदद की है, जो घटती शहरी बेरोजगारी और कर्मचारी भविष्य निधि में पंजीकरण निवल पंजीकरण में देखी जा सकती है। यहाँ पे आपको कहाँ दिख सकता है? कर्मचारी भविष्य निधि, कर्मचारी भविष्य निधि एम्प्लॉयमेंट प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन में जितने रजिस्ट्रेशन ज़्यादा होंगे, इसका मतलब क्या है कि रोजगार बढ़ रहे हैं, है ना। आपको पता होगा कि ईपीएफओ एक संस्थान है जो पंद्रह हजार से नीचे जिन कर्मचारियों का वेतन है वहाँ पे रजिस्ट्रेशन कराना अनिवार्य है, ताकि उनका एक फंड बनाया जा सके और उन्हें भविष्य में यदि वो नौकरी से वंचित हो जाते हैं या अपने साठ साल पूरा कर लेते हैं, उनके पेंशन के लिए एक फंड बनाया जाता है। तो इसे आप भविष्य निधि के रूप में यदि पंजीकरण होता है तो हम क्या कह रहे हैं कि रोजगार बढ़ रहा है या रोजगार सृजन हो रहा है। फिर भी जल्द ही निजी पूंजी व्यय को रोजगार सृजन में तेजी लाने के लिए जिम्मेदारी निभाने की जरूरत होगी। अब हमें क्या है कि निजी पूंजी भी आना चाहिए, तब और रोजगार में वृद्धि हो सकती है। एमएसएमई की पुनर्प्राप्ति कदम से कदम मिलाकर हो रही है, जैसे कि उनके द्वारा भुगतान किए जा रहे वस्तु एवं सेवा कर जीएसटी में दिखाई दे रहा है, है ना। तो एमएसएमई जो है बहुत तेजी से काम कर रहे हैं, कैसे पता चल रहा है? तो वस्तु या सेवा कर जो मिल रहा है उसमें दिखाई दे रहा है। जबकि आपातकालीन क्रेडिट लिंक गारंटी योजना उनकी ऋण सेवा संबंधी समस्याओं को कम कर रही है। तो ये क्रेडिट लिंक गारंटी योजना है जिससे क्या हो रहा है कि एमएसएमई की ऋण संबंधी सेवा संबंधी समस्याओं को कम कर रही है। महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना प्रत्यक्ष रूप से ग्रामीण क्षेत्रों में रोजगार प्रदान कर रही है और अप्रत्यक्ष रूप से ग्रामीण परिवारों के लिए उनके आय सृजन के स्रोतों में विविधता लाने के अवसर प्रदान कर रही है। अब यहाँ पे एमजी नरेगा जो है वो क्या कर रहा है, रोजगार गारंटी तो दे ही रहा है, लेकिन अप्रत्यक्ष रूप से ग्रामीण परिवारों के लिए उनके आय सृजन के स्रोतों में विविधता लाने के अवसर पैदा कर रही है, है ना। तो ये भी है। फिर है कि पीएम किसान और पीएम गरीब कल्याण योजना जैसी योजनाओं ने देश में खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करने में मदद करी है। कौन कौन सी योजना है? पीएम किसान और पीएम गरीब कल्याण, ये दोनों योजनाएं आपको देख लेनी है, ठीक है। उसके प्रभाव को संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम रिपोर्ट में भी अभी पुष्टि की गई है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो किस किसने की है, संयुक्त राष्ट्र यूएनडीपी ने। आपको इस संस्थान के बारे में भी जान लेना है। राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण एनएफएचएस के परिणाम भी वित्त वर्ष 2016 से वित्त वर्ष 2020 तक ग्रामीण कल्याण संकेतकों में सुधार दिखते हैं, जिसमें लिंग, प्रजनन दर, घरेलू सुविधाएं, महिला सशक्तिकरण जैसे पहलू शामिल हैं। एनएफएचएस पाँच हो चुका है, तो पांचों के समरी रिपोर्ट आप पढ़ सकते हैं, ठीक है।
कौन जारी करता है, कैसे किया जाता है, नमूना सर्वे है या पूरे के पूरे लिया जाता है, तो इसको आप एक बार देख सकते हैं। वर्ष 2023 में वैश्विक समृद्धि में गिरावट का अनुमान लगाया गया है। वैश्विक समृद्धि में गिरावट का अनुमान लगाया गया है और इसके बाद के वर्षों में भी आमतौर पर कमजोर रहने की संभावना है, है ना। तो वैश्विक समृद्धि में गिरावट, धीमी मांग की वजह से, विश्व में धीमी मांग की वजह से वैश्विक कमोडिटी की कीमतों में कमी आएगी और वित्त वर्ष 24 में भारत के सीएडी करंट अकाउंट डेफिसिट में सुधार होगा, ठीक है। हालाँकि चालू खाता शेष के लिए नकारात्मक जोखिम मुख्य रूप से घरेलू मांग और कुछ हद तक निर्यात द्वारा संचालित तेज रिकवरी से उत्पन्न होता है, ठीक है। घरेलू मांग में कमी होता है और निर्यात द्वारा संचालित तेज रिकवरी से उत्पन्न होता है। नकारात्मक जोखिम, है ना, चालू खाता शेष के लिए नकारात्मक जोखिम घरेलू मांग और उसमें दोनों में यदि विरोधाभास आता है तो उसमें क्या बोलते हैं, तेज रिकवरी द्वारा ये नकारात्मक जोखिम मुख्य रूप से संचालित होता है, है ना, या उत्पन्न होता है। सीएडी पर बारीकी से नज़र रखने की आवश्यकता है। करंट अकाउंट डेफिसिट पे बारीकी से नज़र, फिर से आपको कह रहा हूँ कि ये जो है आप इसको इकोनॉमी की बुक में देख लेंगे। बारीकी से नज़र रखने की आवश्यकता है क्योंकि चालू वर्ष के विकास की गति अगले वर्ष की विकास की गति बनाए रखेगी। यदि हम इस वर्ष की विकास की गति बनाए रखते हैं तो अगले वर्ष यदि सामान्य वर्ष रहा, कोई महामारी नहीं आई, कोई बहुत बड़ा युद्ध नहीं हुआ, तो सामान्यतः अगला वर्ष भी ठीक ठाक हमारा गुजरेगा। वित्त वर्ष 24 में एक जोरदार क्रेडिट संवितरण के रूप में विकास तेज होने की संभावना है तथा भारत में कॉरपोरेट और बैंकिंग क्षेत्रों की बैलेंस शीट को मजबूत करने तथा पूंजी निवेश चक्र शुरू होने की उम्मीद है। पूंजी निवेश चक्र, है ना, capital investment cycle. Capital investment cycle इसको कहते हैं कि यहाँ पूंजी लगाया तो इसका असर यहाँ पे हुआ, यहाँ से फिर पूंजी जनरेट हुआ तो फिर यहाँ से हुआ, और फिर यहाँ से पूंजी जनरेट होके फिर यहाँ से और फिर यहाँ से यहाँ तक, तो ये एक साइकिल बन जाता है। जैसे मान लीजिए कि <clears throat> जनधन योजना, जनधन योजना को उदाहरण ले लीजिए कि जनधन योजना में एक व्यक्ति।